Welcome back to my YouTube channel guys. आज के इस वीडियो में आप इंग्लिश सेंटेंसेस को हिंदी में ट्रांसलेट करने के लिए सीखेंगे। कुछ सेंटेंसेज आपको active voice में रहेंगे और कुछ सेंटेंसेज आपको passive voice में रहेंगे। साथ ही साथ प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस, तीनों टेंसेस के अनुवाद एक साथ देखने को मिलेंगे। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है। यदि आप इसी तरह के यूजफुल कंटेंट रेगुलर देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे एनकरेज करने के लिए इस वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो आपको पहला सेंटेंस दिया गया है, my pen has been stolen. अब यहाँ पर आप थोड़ा सा देखो, has plus been plus verb का तीसरा फॉर्म, अर्थात आप कह सकते हैं कि यह सेंटेंस passive voice में है और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। ठीक है, तो my pen has been stolen अर्थात मेरी कलम चोरी हो गई है। देखो सब्जेक्ट यहाँ पर क्या है, मेरी कलम, और चोरी होने की जो क्रिया है कर्ता मेरी कलम पर ही संपादित हो रहा है। अर्थात आप कह सकते हैं कि यह सेंटेंस passive voice में है ना, कि मेरी कलम चोरी हो गई है। ठीक है, क्रिया कर्ता पर ही संपादित हो रहा है। साथ ही साथ इंग्लिश जो सेंटेंस है यहाँ पर भी क्या है, has plus been plus verb का तीसरा फॉर्म। ठीक है, तो my pen has been stolen, मेरी कलम चोरी हो गई है। अब क्या है, somebody has stolen my pen. यहाँ पर आप देखो subject plus has plus verb का तीसरा फॉर्म, अर्थात सेंटेंस active voice में है और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। ठीक है, तो somebody has stolen my pen, किसी ने मेरी कलम चुरा ली है। यहाँ पर आप देखो किसी ने मेरी कलम चुरा ली है। ठीक है, तो क्रिया का संपादन कर्ता द्वारा हो रहा है। ठीक है, कर्ता यहाँ पर क्या है, किसी ने। ठीक है, और क्रिया यहाँ पर क्या है, चुराना, तो क्रिया का संपादन कर्ता द्वारा हो रहा है, अर्थात आप कह सकते हैं कि यह सेंटेंस active voice में है और क्रिया के अंत में क्या है, ई है। ठीक है, अर्थात प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। ठीक है, तो somebody has stolen my pen, किसी ने मेरी कलम चुरा ली है। You will be taught by this girl. अब यहाँ पर आप देखो will be plus verb का तीसरा फॉर्म, अर्थात सेंटेंस passive voice में है और फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में है। ठीक है, तो you will be taught by this girl अर्थात तुम इस लड़की के द्वारा, तुम के स्थान पर आप आप भी प्रयोग कर सकते हैं, तुम लोग आप लोग भी प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, तो you will be taught by this girl, तुम इस लड़की के द्वारा पढ़ाए जाओगे। This girl will teach you. यहाँ पर आप देखो subject plus will plus verb का फर्स्ट फॉर्म, अर्थात फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है और active voice में सेंटेंस है। ठीक है, तो this girl will teach you, यह लड़की तुम्हें पढ़ाएगी। A radio was being repaired by my brother. यहाँ पर आप देखो subject plus was were plus being plus verb का तीसरा फॉर्म, अर्थात आप कह सकते हैं सेंटेंस passive voice में है और पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है। ठीक है, तो a radio was being repaired by my brother, तो क्या हो जाएगा, एक रेडियो मेरे भाई के द्वारा मरम्मत किया जा रहा था। A radio was being repaired by my brother, एक रेडियो मेरे भाई के द्वारा मरम्मत किया जा रहा था। My brother was repairing the radio. अब यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट है प्लस वाज है प्लस वर्ब का चौथा फॉर्म है, तो आप कह सकते हैं सेंटेंस पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है और active voice में है। ठीक है, my brother was repairing the radio, मेरा भाई रेडियो मरम्मत कर रहा था। My brother was repairing the radio, मेरा भाई रेडियो मरम्मत कर रहा था। ठीक है, the snake was killed by two boys. अब यहाँ पर आप देखो सब्जेक्ट है, फिर वाज है, फिर वर्ब का तीसरा फॉर्म है, अर्थात आप कह सकते हैं जो सेंटेंस है यह passive voice में है और पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है। ठीक है, तो the snake was killed by two boys, सांप दो लड़कों द्वारा मारा गया।
The snake was killed by two boys, सांप दो लड़कों द्वारा मारा गया। Two boys killed a snake, यहाँ पर आप देखो सब्जेक्ट प्लस वर्ब का दूसरा फॉर्म, अर्थात आप कह सकते हैं सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है और active voice में है। ठीक है, तो two boys killed a snake, दो लड़कों ने दो लड़कों ने एक सांप मारा, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। ठीक है, this window has been broken by the boys. अब यहाँ पर आप देखो subject plus has been plus verb का तीसरा फॉर्म, अर्थात आप कह सकते हैं यह सेंटेंस passive voice में है और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। ठीक है, तो this window has been broken by the boys, अर्थात यह खिड़की लड़कों द्वारा तोड़ी गई है। देखो this window has been broken by the boys, यह खिड़की लड़कों द्वारा तोड़ी गई है। ठीक है, अब क्या है, the boys have broken this window, यहाँ पर आप देखो सब्जेक्ट है, ठीक है, फिर हैव है, फिर वर्ब का तीसरा फॉर्म है, अर्थात आप कह सकते हैं यह सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है और active voice में है। ठीक है, तो the boys have broken this window, लड़कों ने इस खिड़की को तोड़ा है। The boys have broken this window, लड़कों ने इस खिड़की को तोड़ा है। Shyam is being beaten by Ram, यहाँ पर आप देखो सब्जेक्ट है, फिर इज है, फिर बीइंग है, फिर वर्ब का तीसरा फॉर्म है, अर्थात subject plus am is are plus being plus verb का तीसरा फॉर्म, अर्थात आप कह सकते हैं यह सेंटेंस passive voice में है और प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में है। ठीक है, तो Shyam is being beaten by Ram, Shyam Ram के द्वारा पीटा जा रहा है। अब क्या है, Ram is beating Shyam, subject plus is plus verb का चौथा फॉर्म, अर्थात आप कह सकते हैं यह सेंटेंस प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में है और active voice में है। ठीक है, तो Ram is beating Shyam, Ram Shyam को पीट रहा है।
The field is ploughed by Ram. यहाँ पर आप देखो subject plus is plus verb का तीसरा फॉर्म, अर्थात आप कह सकते हैं यह सेंटेंस passive voice में है और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में है। ठीक है, तो the field is ploughed by Ram, Ram के द्वारा खेत जोता जाता है, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, ठीक है, तो जोता जाता है। The field is ploughed by Ram, Ram के द्वारा खेत जोता जाता है। Ram ploughs the field. देखो सब्जेक्ट प्लस वर्ब का पांचवा फॉर्म, अर्थात आप कह सकते हैं सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में है और active voice में है। ठीक है, तो Ram ploughs the field, Ram खेत जोतता है।
Ram ploughs the field, Ram खेत जोतता है।